देखिए कॉंग्रेस सद्यक्षा मैं अब चुरू कर रहा हूं यह दोनों सेमी तो है देखिए कॉंग्रेस सद्यक्षा को मलिकारजुन खरगे जी ने और मैंने बहुत विस्तार से राजिस्तान के अंदर जो विधायक गल की मीटिंग करने के लिए हम लोग गए थे उसके बारे में विस्तार से पूरी की पूरी चर्चा करी और अपनी बात बताई कॉंग्रेस सद्यक्षा ने हमारे से एक लिखित रिपोर्ट पूरे घटना करम के उपर मांगी है और वो लिखित रिपोर्ट आज रात या कल सुबह तक के हम कॉंग्रेस सद्यक्षा को दे देंगे कॉंग्रेस सद्यक्षा को हमने बहुत विस्तार से सारी की सारी बातों को बताया था आज सुभे जैपूर के अंदर मैंने दो-तीन बातों को बताया था जिसको मैं फिर से दोराना चाहूंगा सबसे पहले तो जो कॉंग्रेस विधायक दल की मीटिंग कल शाम को साथ बजे की रखी गई थी ये गुख्यमंत्री जी के कहने के उपर उनकी सहमती से उनके कहने के उपर समय और स्थाल दोनों के दोनों ते किये गए थे और कॉंग्रेस अध्यक्षा का बड़ा स्पष्ट निर्देश था कि वहाँ पर हर विधायक से एके करके अलग-अलग सबकी राय जान करके वापस रिपोर्ट उनको देनी है वहाँ पर नहीं फैसला यहाँ पर वापस आकर कॉंग्रेस अध्यक्षा को हम रिपोर्ट देते और कॉंग्रेस अध्यक्षा सबसे बात करके उसके बाद में फैसला होता तो यह स्पष्ट हम लोगोंने कल से सब लोगों को कह रहे थे अभी दुबारा से कहना चाहते है हमारे पास में कुछ विधायकों के नुमाइंदे जो मंत्री थे वो लोगाए और तीन शर्ते उस वकट रखी गई एक शर्त उसके अंदर ये था कि कोई भी निर्ने जो भी रेजिलूशन होगा उस रेजिलूशन का के उपर फैसला 19 अक्टूबर के बाद में होगा होना चाहिए और ये रेजिलूशन का हिस्सा बनना चाहिए तो उस पे हमारा ये कहना था कि ये कैसे संभव है कि वो वेक्ति जो रेजिलूशन मूव कर रहे है कि सारे अधिकार कॉंग्रेस अध्यक्ष को दिये जाएं वो वेक्ति कॉंग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ना चाहते है और 19 अक्टूबर को अगर चुनाव जीच जाते हैं तो उसके बाद वो खुद फैसला करेंगे तो ये conflict of interest नहीं है तो क्या है दूसरा उन्होंने ये कहा कि सब हर विधायक से आप अलग-अलग नहीं मिलिये बलकि आप group में मिलिये, समू में मिलिये इस पे हमारा ये कहना था कि कभी भी ऐसा Congress में नहीं होता है कि विधायक दल की मीटिंग के अंदर समू में बात करी जाए सब विधायकों से अलग-अलग बात करी जाती है ताकि सब लोग free and fair तरीके से अपनी बात को कह सके कभी भी group में बात नहीं होती तीसरा उन्होंने ये कहा कि जो 102 लॉयल जो विधायक अशोग घेलोड जी के खेमे में है उन्हीं में से बनाया जाना चाहिए जो लोग उस वकट जो दो साल पहले अशोग घेलोड जी के साथ में थे तो इस पे हमने ये कहा कि जो भी फैसला होगा आप लोगों की बात को सपर्ष तरीके से कॉंग्रेस सद्यक्षा के सामने रखा जाएगा हर एक विधायक जो कहेगा वो रखा जाएगा और कॉंग्रेस में कभी भी जो भी हम लोग प्रस्ताव पास करते हैं उसके साथ कंडिशन्स नहीं लगाई जाती हैं बगैर कंडिशन्स के जाती हैं और सारी बातें कॉंग्रेस सद्यक्षा को बताई जाती है और वो फिर अपनी विवेक से और सब लोगों से चर्चा करके मुख्य मंत्री जी और वरिष नेताओं से चर्चा करके उसके उपर फैसला होता है तो दुर्भागे पून ये सारी की सारी बातें होने के बाद भी वो मीटिंग नहीं हो पाई हमने पूरी की पूरी जानकारी कॉंग्रेस सद्यक्षा को जैसे मैंने कहा हमने दिया है उन्होंने लिखित रिपोर्ट विस्ताज से इसके बारे में मागी है जो लिखित रिपोर्ट हम लोग आज रात को या कल सुभे तक के हम दे देंगे धन्यवाद देखे एक एक गरच हमने इस सारी की सारी बाते कॉंग्रेस अध्यक्षा को बताया है जैसे मैंने सुभे भी कहा कि जब कॉंग्रेस विधायक दल की आपचारिक बैठक जब करी जाती है जब कॉंग्रेस विधायक दल की आपचारिक बैठक रखी जाती है तो उसके parallel कोई भी और विधायक, दल की बैठक के parallel कोई भी और विधायकों की अगर meeting बुलाई जाए तो वो प्रात्मिक दिश्टी से indiscipline है, वो प्रात्मिक दिश्टी से अनुशासन विरोधी है तो ये मैंने सुभे भी कहा था, बही भी कहा, और ये बात हमने कॉंग्रेस अध्यक्षा को रखा है और वो रिपोर्ट हम लोग कॉंग्रेस अध्यक्ष को लिखित में रिपोर्ट आज रात या कल्चुपे तक दे देगा मैं समझता हूँ मैंने सारी की सारी बाते बता है धन्यवाद